आज मैं अपने editing secret को reveal करने वाला हूँ अगर तुमने success zen को instagram पर follow किया होगा तो तुम्हें पता होगा कि मेरे वीडियो में किस top level की editing रहती है and trust me अभी के time वीडियो को viral करने के लिए algorithm नहीं editing ही काफी है इस वीडियो में हर एक step बताऊंगा sound कैसे add करना है transition कैसे करना है everything So are you ready to uncover the magic behind my edit? Let's dive in Well, वीडियो स्टार्ट होने से पहले बता दूँ कि how to make viral reels इस वीडियो का एक part बना चुका हूँ editing को छोड़कर बाकी सब कुछ बताया हूँ वो इस वीडियो के last में आपको मिल जाएगी तो चलिए शुरू करते हैं मैं VN Editor को open कर लेता हूँ then यहां plus पर click करके सबसे पहले एक background को add करना है मैं ये blue shaded light वाली background यूज कर रहा हूँ फिर जो voice over edit किया था उसको add कर लेंगे YouTube से पैसा कमाना चाहते हूँ YouTube से पैसा कमाना चाहते हूँ अगर हमें viral video बनाना है तो हमें intro को बहतर से बहतर बनाने की कोशिश करना चाहिए तो intro के लिए मैं कुछ नए नए material add करूँगा जिसमें एक building की PNG add कर लेता हूँ फिर इसे background के हिसाब से perfectly adjust कर लेंगे then इसमें animation देना है तो motion पर click करेंगे और ये scale का second side यूज़ कर लेंगे और इसका duration 0.2 second ही रखना है YouTube से पर now आगे voice over में YouTube है तो सबसे पहले YouTube का PNG add कर लेता हूँ और इसे building के नीचे ले आएंगे इसमें animation देना होगा तो यहाँ पर keyframe को add कर YouTube के logo को नीचे ले आता हूँ और जहाँ पर भी animation चाहिए वहाँ पर ले जाकर के जूम कर देना है animation अभी भी smooth नहीं है तो इसके लिए second वाले keyframe पर आएंगे then curve पर click करके ये quart out को select कर लेना है YouTube कर लेना है नाव आगे के लिए money overlay को add करेंगे और इसे fit कर लेना है then chroma में जाकर plus को green पर रखेंगे तो green background आउटोमेटिक हट जाएगा फिर इसे सब से नीचे ले आएंगे और voice over के हिसाब से इसको adjust कर लेना है इन सब में थोड़े से और animation का use करेंगे नाव सभी animation matched हो रहा है एंड हमारा first part यहां तक complete हो गया तो यहां से cut कर लेंगे नाव next part के लिए एक red png add करूंगा और एक character जो laptop लेकर बैठा हुआ है फिर इसमें animation देंगे और perfectly set करेंगे ताकि बैठा हुआ लगे इसको यहीं तक रखना और अगले part के लिए दूसरा character को use करना है तो उसे मैं add कर लेता हूँ then इसमें animation देने के लिए थोड़ा आगे keyframe करेंगे फिर पीछे आकर character को zoom करके side में कर लेना है और इसे और smooth बनाने के लिए curved पर जाकर इन वाले को select करेंगे यहां पर text add करना है और जो font पूरा simple हो उसे ही use करूंगा तो मैं यह Montserrat वाला font यूज कर रहा हूँ end color में yellow color चूज करके इसका shadow max कर देना है और border को पतला कर लेंगे then size adjust करके इसे center में fit कर देता हूँ now text में भी animation देना है तो motion में जाकर यह scale वाले को 0.2 second कर देता हूँ फिर voice over के हिसाब से सभी को word by word कट कर लेंगे and आप इसे voice over के इस line के हिसाब से भी कट कर सकते हो आसान हो अब voice over में जो word जहाँ पर भी है उसको लिख लेना है पर वीडियो बनाने नहीं आता तो मैं बताता हूँ न वीडियो कैसे बनाना है अब इस बेजान कैरेक्टर में भी थोड़ा animation देकर जान डाल देना चाहिए ताकि यह किसी को boring न लगे और इस कैरेक्टर में भी animation दे ही देता हूँ यूट्यूब से पैसा कमाना चाहते हैं पर वीडियो बनाने नहीं आता तो मैं बताता हूँ न वीडियो बनाने नहीं आता तो मैं बताता हूँ न वीडियो कैसे बनाना है नाव ये वाला पार्ट तो complete हो गया है और next पार्ट में हम transition overlay add करेंगे यहां से scene change हो रहा है तो यहां पर मैं ये flash वाला transition overlay को add करके fit कर दूँगा देन blend में जाकर ये screen वाले को choose कर लेना है इस से transition अच्छा दिखेगा यूट्यूब से पैसा कमाना चाहते पर वीडियो बनाने नहीं आता तो मैं बताता हूँ न वीडियो कैसे बनाना है सबसे पहले chat GPT पर जाएंगे देन उससे एक horror script लिखवा लेंगे फिर इस पार्ट के लिए मैं पहले से ही chat GPT का screen recording करके रखा हूँ तो उसे मैं add कर लेता हूँ अब इस clip की जहां तक जरूरत है वहाँ पर मैं mark कर लेता हूँ उससे पहले chat GPT पर जाएंगे ये screen recording voice से match नहीं कर रहा है तो speed में थोड़ा adjustment करना पड़ेगा इस point को उपर कर देंगे जिससे speed increase हो जाएगी और इस clip की जरूरत बस यही तक था तो यहाँ से ऐसे cut कर लेंगे आगे के लिए मैं पहले ही एक clip को edit करके रखा हूँ तो उसे add कर लेता हूँ फिर इसका green screen remove कर देना है और इस clip को इसके हिसाब से मैं cut करके adjust कर लेता हूँ यहाँ पर इस horror वीडियो को दिखाना है तो voice over को cut करके थोड़ा आगे कर लेना है नाव यह वाला पार्ट भी complete हो चुका है तो इसमें भी वही same transition यूज़ करेंगे अब यहाँ पर एक horror image की जरूरत है तो इसके लिए हम browser को open कर लेंगे देन search pixabay यहाँ पर मुझे horror image चाहिए तो मैं horror search करूँगा नाव मुझे ये वाला image सही लग रहा है तो इसे download कर लेता हूँ अब यहाँ पर एक character का image चाहिए तो उसे add कर लेंगे देन इसमें थोड़ा motion दे देना है अब यहाँ पर वही image add कर लेना है जो अभी download किया था and mask में जाकर इसके corner को थोड़ा curved कर दूँगा and next image के लिए image पर text लिखा हूँ तो मैं उसे add कर लेता हूँ अब यहाँ पर इसको cut करके दूसरा character add कर लेंगे और इसमें वही same animation लगा देना है now आगे upload के लिए कुछ लगाना पड़ेगा उसके लिए मैं यह green वाला लगा देता हूँ then इसका green screen remove करके speed को adjust कर लेंगे अब speed almost match कर रहा है और यहाँ पर एक और recording लगाना है जिसे मैंने पहले edit किया था तो मैं उसे भी add कर लेता हूँ then इसको perfectly add adjust कर लेना है यहाँ पर भी वही same transition को use करेंगे and जहाँ भी scene change हो रहा हो वहाँ पर definitely एक transition use करना चाहिए इससे cut smooth होता है now अब इस part के लिए एक character और money overlay को add कर लेना है पैसा कमाओ now हमने almost 90% editing खत्म कर लिया है and last में हम sound designing करेंगे जिसमें sound effect और background music aid करना है तो चलो करते हैं यहाँ पर यह logo उपर जा रहा है तो यहाँ पर hoosh sound aid कर लेंगे then आगे money है तो यहाँ एक cash register sound aid करेंगे और cut करके इसको fix कर लेंगे ऐसे ही जहाँ जहाँ पर sound effect की जरूरत है वहाँ पर मैं add कर देता हूँ हुर इन हुर इन हुर हुर वेट मत तो start करो और पैसा पैसा कमाओ नव sound effect almost सभी जगह लगा दिया है and a background music add करना है जिसमें मैं ये mission वाला music add कर रहा हूँ as a background music और मुझे जहां तक ये music रखना है वहाँ से cut कर लेंगे नाव आगे horror वीडियो की बात हो रही है तो आगे के लिए horror जैसा ही music add कर लेते हैं ताकि wives match हो तो music add करने के बाद इसको पूरी वीडियो तक खींच देना है last के लिए मैंने एक call to action बनाया है तो मैं उसे add कर लेता हूँ उससे पहले follow कर लो यार नहीं तो ऐसे useful content मिस हो जाएगा तो यहां से मैं cut कर दूँगा फिर इसमें भी motion लगा करके एक sound effect लगा देना है नाव हमने पूरी वीडियो एडिट कर लिया है अब हमें export करना है तो उसके लिए resolution को 1080p, fps को 30 पर and mbps को 20 के करीब रखना है then click on export वीडियो एक्सपोर्ट हो चुका है और हमारा final result कुछ ऐसा आया है YouTube से पैसा कमाना चाहते है पर वीडियो बनाने नहीं आता तो मैं बताता हूँ ना, वीडियो कैसे बनाना है सबसे पहले chat GPT पर जाएंगे then उससे एक horror script लिखवा लेंगे फिर इन वीडियो AI पर जाएंगे यहां वो script paste करेंगे कुछ time processing के बाद एक horror वीडियो रेडि हो जाएगा thumbnail के लिए एक डरावनी image create कर लेंगे उस पर कुछ text लिख देना है ताकि एक perfect clickable thumbnail बन जाए then इसे YouTube पर upload करेंगे एसी वीडियो बहुत लोग बना रहे हैं और उस पर views भी काफी ज्यादा है तो wait मत करो, start करो और पैसा कमाओ उससे पहले follow कर लो यार नहीं तो ऐसे useful content मिस हो जाएगा तो अभी के लिए इतना editing काफी है बट फिर भी तुम्हें और advance वाली editing tutorial चाहिए तो part 2 comment कर देना और जाते जाते ये वीडियो देख लो इससे Instagram पर viral जाने के सारे गुरु मंत्र मिल जाएंगे